Hey guys, how are you all? I hope you all are doing well. So आज हम बात करेंगे anti competitive agreements की, जो कि section number three of Competition Act 2002 में डिफाइन है। इसके प्रोविजन सेक्शन थ्री में दिए गए हैं। ये अकेला सेक्शन पूरे Competition Act 2002 को जस्टिफाई करता है। और हम अगर बोले कि एक सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन पूरे Competition Act का, वो है सेक्शन नंबर थ्री। ये सेक्शन लेंदी के साथ साथ काफ़ी इंपॉर्टेंट है, लेकिन इस वीडियो में आपको मैं बहुत ही इजी लैंग्वेज में साथ ही साथ आपको नोट्स भी प्रोवाइड हो जाएंगे और समझ में तो आपको आने ही वाला है। तो without wasting any further time हम चलते हैं अपनी स्लाइड्स की ओर। फर्स्ट ऑफ ऑल हम क्या पढ़ने वाले हैं आज, पूरा anti competitive agreement section number three. तो चलिए देखिए, सेक्शन थ्री सब क्लॉज वन से हम शुरू करेंगे। पहले मैं आपको बताता हूँ ये anti competitive agreements क्या होता है। देखिए, anti competitive agreements का मतलब है competition, जो कि इकॉनमी में जो competition होता है, हेल्दी competition, जिससे हमें प्रोडक्ट्स को एक कॉम्पिटिटिव प्राइस में खरीदने का मौका मिलता है या फिर हम खरीद पाते हैं, वो होता है competition. अगर उसको रोकने के लिए कोई बिजनेसमैन, कोई पर्सन अगर कुछ ऐसा एग्रीमेंट करे जिससे कस्टमर को नुकसान हो और कस्टमर को पता भी नहीं चलता इस चीज़ के बारे में या ऐसे एग्रीमेंट्स के बारे में, उसे ही बोलते हैं हम anti competitive agreements. उसी के लिए ये सेक्शन नंबर थ्री बनाया गया है कि इन अग्रीमेंट्स को हम कैसे पहचानें, कैसे रोकें और क्या इसके अदर प्रोविजंस हैं। तो देखिए, सेक्शन थ्री सब क्लॉज वन बात करता है prohibition of anti competitive agreements. Simple सा बोलता है नो ENTERPRISE और एसोसिएशन ऑफ ENTERPRISE. देखिए, ENTERPRISE यहाँ पे वर्ड जो आ रहा है ये ग्रामेटिकल मीनिंग नहीं लेनी है, इसको डिफाइन किया गया है इसी एक्ट में और मैंने इसके लिए एक एक्सक्लूसिव अलग से वीडियो बनाई हुई है, तो उसे आप बिल्कुल चेकआउट कीजिएगा। एंड साथ ही साथ पर्सन जो ये वर्ड है इसमें भी एक पूरी डेफिनेशन है, तो ये इसके लिए भी मैंने एक वीडियो बनाई हुई है, आप उन दोनों को ही चेकआउट कर सकते हैं यहाँ तक पहुंचने से पहले। तो देखिए, नो ENTERPRISE और एसोसिएशन ऑफ ENTERPRISE और पर्सन और एसोसिएशन ऑफ पर्सन, मतलब ENTERPRISE अकेला भी नहीं, ग्रुप में भी नहीं, पर्सन के साथ भी नहीं और पर्सन का ग्रुप भी नहीं, ठीक है। Shall enter into any agreement in respect of, किसी भी ऐसे एग्रीमेंट में एंटर नहीं करेगा। किसके रेस्पेक्ट में? वो एग्रीमेंट किसके रेस्पेक्ट में होना चाहिए? Production, supply, distribution, storage, acquisition और कंट्रोल ऑफ गुड्स और प्रोविजन ऑफ सर्विसेज। ये पांच छह चीजें हैं, इनको आप बिल्कुल एज it is याद कर लीजिए, रट लीजिए। अगर इनके, इनसे रिलेटेड कोई भी एग्रीमेंट ये लोग करते हैं, कौन लोग? ENTERPRISE, association of ENTERPRISE, person और एसोसिएशन ऑफ पर्सन, अगर ये करते हैं तो और वो जो एग्रीमेंट है क्या करेगा? Which causes और is likely to cause an appreciable adverse effect on competition within India. अगर उस एग्रीमेंट का एप्रिशिएबल एडवर्स इफेक्ट इंडिया की मार्केट में पड़ता है तो हम उसे anti competitive agreement मान लेंगे। और मान लेंगे इसके बाद क्या होगा आगे हम सेक्शंस में देखेंगे, आगे स्लाइड्स में देखेंगे, लेकिन आप अभी के लिए इतना समझिए कि अगर ये लोग कोई भी ऐसा एग्रीमेंट करते हैं जिससे इंडियन मार्केट में अप्रिशिएबल एडवर्स इफेक्ट होता है competition पे, तो हम उसे मान लेंगे कि आपने anti competitive agreement किया है और हम आपको पनिश करेंगे। पनिश का हम आगे देखेंगे, लेकिन हम उसे पनिश करने वाले हैं। यहाँ पे उसका जो हम बोल सकते हैं ऑफेंस है वो एक स्टैब्लिश हो जाएगा अगर इतना मिला। और वो एग्रीमेंट किससे रिलेटेड होना चाहिए? Production, supply, distribution, storage, acquisition और कंट्रोल ऑफ गुड्स और प्रोविजन ऑफ सर्विसेज को अगर वो कंट्रोल करता है तो ये हो जाएगा हमारा anti competitive agreement. I hope इतना क्लियर है। आगे बढ़ते हैं। देखिए ये जो वर्ड है ना A A E C, appreciable adverse effect on competition, ये क्या है इसे भी मैं आपको समझाता हूँ। अब देखिए ए ए ई सी हमें पता कैसे चलेगा कि इंडिया में appreciable adverse effect on competition हो रहा है। पहले तो ये वर्ड देखिए, appreciable adverse effect on competition, इसका मतलब अगर मैं सिंपली समझाऊं, एडवर्स इफेक्ट मतलब नेगेटिव इफेक्ट हो रहा है competition पे, और वो ऐसा इफेक्ट है जो अप्रिशिएबल है। अप्रिशिएबल मतलब ग्रामेटिकल मत जाना, अप्रिशिएबल का मतलब है कि सिग्निफिकेंट, जिसको हम मतलब मान सकते हैं कि हाँ इससे हमारी इकॉनमी में ज़रूर फ़र्क पड़ा होगा या इससे हमारे कंज्यूमर्स को, कस्टमर्स को बिल्कुल नुकसान हुआ होगा इकोनॉमिक तौर पे। जैसे कि हमने, अ, केसेस, मैंने आपको जो भी डेफिनेशन की वीडियो कराई है उनमें भी बताया है, और भी साथ के साथ में, अ, इसके जो भी केसेस आएंगे वो मैं आपको बताऊंगा। उसमें मैंने आपको बताया था कि जैसे सीमेंट कंपनी ने कार्टलाइजेशन कर लिया था, तो अब कंज्यूमर को कुछ नहीं पता, लेकिन जैसे भी पता चला, सीसीआई को पता चला, उसके बाद जो भी ये खुलासा हुआ उससे हमें ये पाया गया कि हाँ इन्होंने ऐसा एक Cartel बना लिया था कि जिससे हमारी इकॉनमी इफेक्ट हो रही थी। तो ये होता है अप्रिशिएबल एडवर्स इफेक्ट। अब इसके अंदर ना कुछ पॉइंट्स आते हैं। First of all, this act does not define the meaning of A A E C, इसकी कोई एग्जैक्ट मीनिंग नहीं है। However, only the probable factors that needs to be looked into while determining whether or not an agreement is likely to have an AAC in the market is provided in the Act. ठीक है, कुछ पॉइंट्स हैं कि हाँ देखो अगर ये पॉइंट्स हुए तो AAEC मान लिया जाएगा, कोई फिक्स इसकी डेफिनेशन नहीं है। अब ये कहाँ दिए गए हैं? These factor mentioned under 19 sub clause 3 of the Act provides that the Commission, while deciding whether or not an agreement is likely to have an AAEC in the market, shall bring into consideration any or all of the following factors. जो भी कमीशन है मतलब सीसीआई, जब भी वो जांच करेगा किसी भी केस की, वो ये देखेगा इनमें से कौन-कौन से फैक्टर प्रेजेंट हैं, और अगर सारे भी हैं या फिर कोई भी है और उसे लगता है कि ये इफेक्ट कर रहा है तो वो मान लेगा कि इसने anti competitive agreement किया है। फैक्टर्स देखते हैं कौन-कौन से हैं। Creation of barrier to new entrants in the market. अब नए प्लेयर्स की आप एंट्री को रोक रहे हैं, ठीक है, समझे। जैसे नया कोई आना चाहता है, आपका मान लीजिए आपकी एक राशन की दुकान है और अब आपके पड़ोस में एक और राशन की दुकान खुलने वाली है, आपको पता है, लेकिन आप कुछ ऐसा करते हैं कि वो ना वो दुकान ले पा रहा है, ना ही वो वहाँ पे राशन की दुकान खोल पा रहा है। चाहे आपने जहाँ भी वो खोल रहा था उसके जो ओनर है वहाँ से उनसे कुछ सेटिंग करी हो, या फिर आप उसको किसी भी तरीके से माल लेने से रोक रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, बस आपके कुछ करने से वो क्रिएशन ऑफ बैरियर हो जा रहा है। वो नहीं, नया जो प्लेयर है वो मार्केट में आ ही नहीं पा रहा, तो आप अकेले बेच रहे हैं सामान, तो इससे भी क्या हो जाएगा, ये मान लिया जाएगा ए ए ई सी है। Second, driving existing competitors out of the market. कोई पहले से ऑलरेडी आपके सामने दुकान वाला है, आपने कुछ ऐसा किया कि उसको दुकान, अ, खाली करनी पड़ी या फिर वहाँ से जाना पड़ा, कुछ भी हो सकता है। आपने, आपकी कुछ गलत एक्ट की वजह से आपका कॉम्पिटिटर हट गया, ठीक है, तो ये मान लिया जाएगा ए ए ई सी का point. Next is foreclosure of competition by hindering entry into the market. अब ये भी सेम है कि फोरक्लोजर ऑफ competition को आप रोकते हैं और नए प्लेयर्स की एंट्री को आप उससे रोकते हैं, इफेक्ट करते हैं, तो ये भी सेम हो जाएगा कि आपने ए ए ई सी किया है। Accrual of benefits to consumer. अब देखिए लास्ट के तीन पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। ये कहता है accrual of benefits to consumer. आप कंज्यूमर को इतना बेनिफिट दे रहे हैं कि बाकी और दे ही नहीं पा रहे, ठीक है, समझे आप। जैसे जियो, जियो ने आके इतना बेनिफिट दिया कि एयरटेल, वोडाफोन, आइडिया मिलके दे ही नहीं पा रहे थे, तो ये क्या हुआ, क्या ये ए ए ई सी हुआ? बिल्कुल, ये भी ए ए ई सी कैटेगरी में आता है, लेकिन लास्ट की जो तीन पॉइंट्स हैं ये कंज्यूमर को अल्टीमेटली बेनिफिट दे रहे होते हैं, तो इसमें थोड़ा सा लीनियंसी देखी जाती है, वो मैं समझाऊंगा आपको आगे। अभी आप पॉइंट्स देखिए। Next is improvements in production और डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ गुड्स और प्रोविजन ऑफ सर्विसेज। आपने इतनी बड़ी बड़ी हाईटेक मशीन्स लगा ली कि आपका प्रोडक्शन बढ़ गया, डिस्ट्रीब्यूशन बढ़ गया, सर्विसेज बहुत अच्छी लेवल की हो गई और आपके कॉम्पिटिटर दे ही नहीं पा रहे वैसा। तो ये क्या चीज़ है, ये भी ए ए ई सी तो क्रिएट कर रहा है, लेकिन ये भी अल्टीमेटली बेनिफिट दे रहा है। And next and last is promotion of technical, scientific and economic development by means of production और डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ गुड्स और प्रोविजन ऑफ सर्विसेज। आपने technical, scientific and economic development कर दिया, बाकी आपके कॉम्पिटिटर नहीं कर पा रहे हैं, तो इससे अल्टीमेटली बेनिफिट होता है कंज्यूमर को। तो अब एक बात आप याद रखिए, अगर नीचे के तीन पॉइंट्स जो हैं, अगर इनका बेनि-, ये ज़्यादा है, इनका इफेक्ट ज़्यादा है और जो स्टार्टिंग के तीन पॉइंट्स थे उनका इफेक्ट कम है, तो इसे गुड फॉर द competition मान के उसको, अ, जो भी Anti-Competitive Agreement होगा उसको हम, अ, नहीं मानेंगे कि ये एक Anti-Competitive Agreement है, ठीक है। ए ए ई सी का पॉइंट है बिल्कुल, लेकिन इनमें लीनियंसी देखी जाएगी कि किसका इफेक्ट ज़्यादा हो रहा है किसका कम। अगर शुरू के तीन पॉइंट का इफेक्ट ज़्यादा है तो माना जाएगा और लास्ट के तीन पॉइंट का इफेक्ट ज़्यादा है तो वो इस तरीके से नहीं माना जाएगा। और भी फैक्टर्स होते हैं चेक करने के, पर ये एक जनरल फैक्टर है, ठीक है, सिक्स पॉइंट्स का। ये हो गया ए ए ई सी की बात। अब सब क्लॉज टू सिंपल कहता है, देखो भाई, अगर any agreement entered into in contravention of provisions contained in subsection one, वो वॉइड हो जाएगा, मतलब वो एग्रीमेंट ही वॉइड हो जाएगा, ऐसा कोई एग्रीमेंट उनके बीच में हुआ ही नहीं, हम ये मान लेंगे, समझे। मतलब section three two ultimately section three sub clause one को ही जस्टिफाई आगे बता रहा है, ठीक है, कि वो वाइड हो जाएगा। एग्रीमेंट तो हमने खत्म ही कर दिया, पनिशमेंट के हम बाद में देखेंगे, पहले उनके बीच का जो भी एग्रीमेंट था वो खत्म।
नेक्स्ट इज, अब यहाँ से बहुत इंपॉर्टेंट है section 3 सब क्लॉज 3। अब देखिए एग्रीमेंट कैसे पता करेंगे हम। एग्रीमेंट ठीक है, हमने डेफिनेशन देख ली, सब कुछ देख लिया, अब एग्रीमेंट का कैसे होगा। एग्रीमेंट होते हैं बेसिकली दो टाइप्स के, ठीक है, एक होता है horizontal agreement, एक होता है Vertical Agreement. तो सब क्लॉज 3 बात करता है हॉरिजॉन्टल की और सब क्लॉज 4 बात करेगा वर्टिकल की। अब देखिए हॉरिजॉन्टल क्या होता है। हॉरिजॉन्टल का मतलब हम जब भी हॉरिजॉन्टल वर्ड आता है हम समझते हैं कि एक फ्लैट लाइन है, फ्लैट, ठीक है, बिल्कुल पैरेलल टू द अर्थ एक लाइन है, वो होता है हॉरिजॉन्टल। और अगर हम दूसरे सेंस में समझे तो हॉरिजॉन्टल का मतलब होता है सेम पोजीशन पर, ठीक है, सेम पोजीशन पर। अगर हम सेम पोजीशन पे तो हम बोलते हैं हम हॉरिजॉन्टली इक्वल है। अगर हम ऊपर नीचे है, कोई मैनेजर है, कोई, अ, उसका जूनियर है, तो वो वर्टिकल हो जाता है, आगे पीछे जिसे हम बोलते हैं। तो हॉरिजॉन्टल मतलब सेम पोजीशन पर, ऐसे ही आप इसको याद रखिए। Horizontal Agreement मतलब है कि सेम पोजीशन वाले लोगों के बीच में एग्रीमेंट हो रहा है। कौन से हैं वो, अब ये डिफाइन करता है यहाँ पे। Any agreement entered into between, किसके बीच में, एंटरप्राइजेस के बीच में हो रहा है, एसोसिएशन ऑफ एंटरप्राइजेस के बीच में हो रहा है, पर्सन्स के बीच में हो रहा है, एसोसिएशन ऑफ पर्सन्स के बीच में हो रहा है, और एनी पर्सन एंड एंटरप्राइज के बीच में हो रहा है, ठीक है। इन दो चीज़ों को हमने हर कॉम्बिनेशन पे मिला के देख लिया, ठीक है। और क्या हो रहा है, प्रैक्टिस कैरिड ऑन और decision taken by any association of enterprise और association of person, including cartels भी आएँगे उसके अंदर, इंगेज इन आइडेंटिकल और सिमिलर ट्रेड ऑफ गुड्स और प्रोविजन ऑफ सर्विसेज। ये सब चीज़ें मिला के अल्टीमेटली मैं बताऊँ, अगर ये चीज़ें enterprise, association of enterprise, person, association of person, person और एंटरप्राइज, ठीक है, अब ये क्या करेंगे मिलके, मान लीजिए इन्होंने अपने आपस में एग्रीमेंट किया, ठीक है, अभी क्या करेंगे, विच, अब इनका एग्रीमेंट क्या क्या करना चाहिए, ये पॉइंट्स देखिए, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली डिटरमाइंस परचेज और सेल प्राइस। इन्होंने ऐसा एग्रीमेंट कर लिया कि परचेज और सेल प्राइस को यही डिटरमाइन कर रहे हैं, इनके अलावा मार्केट में और कोई कर ही नहीं पा रहा है। जैसे हम बोलते हैं ना कि मार्केट में free flow demand and supply से ही प्राइस, अ, डिटरमाइन होना चाहिए, लेकिन इन्होंने ऐसा न-, जाल बुन दिया है, हम बोल सकते हैं कि जिससे यही अल्टीमेटली उसको कंट्रोल कर रहे हैं, ठीक है। सेकंड, लिमिट्स और control production, supply, market, technical development, investment और प्रोविजन ऑफ सर्विसेज। यहाँ पे क्या माना जाएगा कि इन्होंने सर्विसेज को कंट्रोल कर लिया, प्रोडक्शन कंट्रोल कर रहे हैं, सप्लाई कंट्रोल कर रहे हैं, मार्केट्स को कंट्रोल कर रहे हैं, तो अल्टीमेटली इन्हीं का ही राज हो गया पूरा, जीरो से लेके ऊपर तक, मतलब प्रोडक्शन से लेके पूरा, अ, डिलीवर तक। तो ये क्या हो जाएगा, ये भी हम मानेंगे कि हाँ इन्होंने क्या किया है, हॉरिजॉन्टल एक एग्रीमेंट किया है। यहाँ पे हम पनिशमेंट का नहीं बोल रहे, वो तो 3 सब क्लॉज 1 में बोल दिया कि अगर एंटी कॉम्पिटिटिव होगा तो फिर आपको पनिशमेंट मिलेगी, और सेकंड में बोला कि आपको, अ, वो एग्रीमेंट वॉइड हो जाएगा। अब ये बता रहा है कि horizontal agreement होते क्या हैं। एग्रीमेंट हॉरिजॉन्टल क्या होगा, जब वो सेम लेवल वालों के बीच में होगा और उनका इफेक्ट ये सब होना चाहिए। कौन सा इफेक्ट, पहला देखा ए पॉइंट, दूसरा देखा हमने बी पॉइंट। अब देखिए नेक्स्ट, शेयर द मार्केट और सोर्स ऑफ प्रोडक्शन और provision of services by way of allocation of एलोकेशन से हम क्या कर रहे हैं, हमने मार्केट्स बांट दिए, ठीक है, सोर्स ऑफ प्रोडक्शन के बेस पे या फिर प्रोविजन ऑफ सर्विसेज के बेस पे हमने मार्केट्स बांट दिए कि आप यहाँ बेचो हम यहाँ बेचेंगे। जैसे केबल नेटवर्क वाले करते हैं ना कि आपका एरिया ये है, हमारा एरिया ये है, होता है। ये क्या हो गया, ये भी एक horizontal agreement हो गया। और यहाँ पे आप ज़रूर याद रखिए Competition Act में एग्रीमेंट का मतलब कभी भी रिटर्न एग्रीमेंट से नहीं है, क्योंकि कभी भी उल्टे कामों का एग्रीमेंट कोई भी रिटर्न नहीं करेगा। ये सब हम उल्टे काम ही पढ़ रहे हैं, ठीक है ना, मार्केट को नेगेटिवली इफेक्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पे कभी भी रिटर्न एग्रीमेंट नहीं होगा, हमेशा क्या होगा, ओरल एग्रीमेंट या फिर बाय कॉन्डक्ट हम समझ जाएँगे कि हाँ अच्छा ऐसा है। तो ऐसे ही मैं बात कर रहा हूँ कि जैसे, अ, मान लीजिए केबल वाले ने या फिर दूध वाले ने या फिर किसी ने भी ऐसा बोल दिया कि ये मेरा एरिया है, यहाँ मैं बेचूँगा, तुम दूसरे वाले से बोला तू वहाँ बेच, मतलब तू वहाँ के कस्टमर को लूट, मैं यहाँ के कस्टमर को लूटूँगा, और ये हो गया horizontal agreement, ठीक है। Next is geographical area of market, यहाँ पे ज्योग्राफिकली बांट दिया और टाइप्स ऑफ गुड पे बांट दिया कि ये गुड इस मार्केट में ही बिकेगा और ये सर्विसेज यहाँ मिलेगी और ये सर्विसेज वहाँ नहीं मिलेगी। जैसे केबल ऑपरेटर की सर्विस होती है, अब तो वैसे बंद हो गया, अब तो ऑनलाइन सब चलता है, लेकिन जैसे केबल जो वायर वाला आता था उसमें एरियाज बटे रहते थे कि एक एरिया में एक ही केबल वाला होगा। आजकल वाईफाई में भी शायद ऐसा हो सकता है कि, अ, केबल वाईफाई जो होता है, वाईफाई वाला एक प्रोवाइडर यहाँ देगा, दूसरा प्रोवाइडर वहाँ देगा। एंड नेक्स्ट is directly और indirectly results in bid rigging और कोल्यूसिव बिडिंग। अगर वो कुछ ऐसा काम कर रहे हैं जिस, जिससे बिड रिगिंग हो रही है, बिड रिगिंग और कोल्यूसिव बिडिंग, ये मैं आपको किसी नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, लेकिन अभी के लिए आप समझिए कि बिड रिगिंग का मतलब है कि बिड, कोई बिड से काम होना था या टेंडर निकलने थे, आपने उसको रिग्ड कर लिया, मतलब आपने, अ, लूट लिया या फिर आपने कुछ ऐसा कर दिया कि आपके ही, अ, कंट्रोल में वो चीज़ें हैं। जैसे फॉर एग्जांपल, अ, लाइक मान लीजिए कोई टेंडर निकलना था कि हाँ यहाँ पे एक कुछ भी बनेगा, गवर्नमेंट ने बोला और पांच लोग आए। अब पांच ने कहा कि यार देखो ये सड़क का टेंडर हम में से पांच को किसी को मिलना है, तो हम ऐसा करते हैं ना कि इस बार इस रोड का तुम ही लेना, हम लोग कुछ बिड ही नहीं रखेंगे, या रखेंगे भी तो ऐसे रखेंगे कि आप ही जीतो, ठीक है, सेटिंग हो गई। सेकंड में बोला कि जब उस रोड का मिलेगा तो तुम आना, थर्ड में मिलेगा तो ये, मतलब ऐसी सेटिंग हो गई। इससे क्या हुआ कि उनका competition कम हो गया और उनका, अ, उनको एश्योरेंस मिल गई कि हाँ अब हमें काम मिलने ही वाला है। तो बट कंज्यूमर का तो अल्टीमेटली लॉस हो गया ना कि competition ही खत्म हो गया। तो ये भी पॉइंट कहाँ पे आ जाएगा, horizontal agreements में आ जाएगा। और अल्टीमेटली क्या होना चाहिए, shall be presumed to have an AAEC on competition. In horizontal agreement के केस में बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, हमेशा हम मान लेंगे कि AAEC तो हुआ ही है, मतलब अप्रिशिएबल एडवर्स इफेक्ट इसका competition इन इंडिया पे पड़ेगा ही पड़ेगा। इसका मतलब इसका एग्रीमेंट सीधा वॉइड हो जाएगा और इनको पनिशमेंट मिलने के बहुत हद तक चांसेस ज़्यादा हैं। इसीलिए आप याद रखिए horizontal agreement बहुत ही खतरनाक होता है। और इसमें जैसे ही ये चीज़ें पाई गई कि horizontal agreement एग्जिस्ट करता है, CCI Competition Commission of India मान लेगा, शैल बी प्रिज्यूम्ड कि AAEC तो हुआ ही होगा, खत्म।
अब उनको प्रूफ करना पड़ेगा कि एएईसी नहीं हुआ, मतलब बर्डन शिफ्ट हो गया, ठीक है, बर्डन अक्यूज पे ही शिफ्ट हो गया, जैसे हम बोल सकते हैं क्रिमिनल लॉ की लैंग्वेज में ओनस, ठीक है। तो ये हो गया horizontal agreement. इसका एक प्रोविजन है, मतलब provision in the sense proviso है, जो बोलता है that nothing contained in this subsection shall apply to any agreement entered into by way of joint ventures. अगर हम जॉइंट वेंचर करते हैं, if such agreement increases efficiency in production, supply, distribution, storage, acquisition और control of goods और प्रोविजन ऑफ सर्विसेज। अगर वो एग्रीमेंट एफिशिएंसी इन प्रोडक्शन लाता है, सप्लाई पे लाता है, डिस्ट्रीब्यूशन पे, इन पे एफिशिएंसी क्रिएट करता है, इनकी एफिशिएंसी बढ़ाता है और वो एक जॉइंट वेंचर है, आपको सबको पता होगा जॉइंट वेंचर क्या होता है। तो अगर वो ऐसा जॉइंट वेंचर है तो उसको हम horizontal agreement नहीं मानेंगे, because वो जॉइंट वेंचर है, वो सबकी निगाहों के बीच में हो रहा है। And second and the most important thing is, joint venture हमेशा एक पर्टिकुलर पर्पस के लिए होता है या फिर एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए होता है, तो वो सब कुछ डिफाइन होता है। तो इसलिए जॉइंट वेंचर्स इस कैटेगरी से बाहर है, horizontal agreement की कैटेगरी से। Now vertical agreement क्या होता है? I know video थोड़ी लंबी बनेगी, लेकिन ये एग्रीमेंट का ये जो सेक्शन है, सेक्शन नंबर थ्री, बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप इसको धीरे धीरे करके भी देख सकते हैं और रिपीट करके भी देख सकते हैं, आपकी मर्जी है, ठीक है। तो section three sub clause four vertical agreements. अब देखिए vertical agreement क्या होता है, मतलब आगे पीछे वाले लोग, मतलब एक चेन में जो आगे पीछे हैं उनके बीच में अग्रीमेंट होता है। जैसे डिस्ट्रीब्यूटर अगर कर दे ट्रेडर के साथ या प्रोड्यूसर के साथ, ठीक है, तो ये होता है vertical agreement. यहाँ पे सेम लेवल के नहीं है और हमेशा ज़्यादा खतरनाक होता है सेम लेवल के, because अगर तीन प्लेयर है मार्केट में, मान लो कोका कोला एंड पेप्सी दो प्लेयर है और इन्होंने ही टाई अप कर लिया, या फिर मान लो Jio, Airtel and Vodafone Idea V I ने टाई अप कर लिया आज ही कि ठीक है अब हम प्राइस इसमें सेट करेंगे और हम तीनों एक हैं आज से, लो अब तो कोई कॉम्पिटिटर ही नहीं है, बात ही ख़त्म, मार्केट ख़त्म। कंज्यूमर क्या करेगा, अल्टीमेटली उसे मोबाइल तो चलाना है, तो वो अब हायर प्राइस हो या फिर जो भी हो उसे लेना ही पड़ेगा। तो हमेशा horizontal agreement बहुत खतरनाक होते हैं और उसी इसीलिए उसमें शैल बी प्रिज्यूम्ड माना जाता है, ठीक है। Vertical agreement में शैल प्रिज्यूम नहीं होता है और ये थोड़ा अ, कम इफेक्ट करते हैं। जैसे एनी एग्रीमेंट अमंग किसके बीच में, सेम एंटरप्राइजेज और पर्सन एट डिफरेंट स्टेजेस और level of production chain in the different markets in respect of production, supply, distribution, storage, sale of price और ट्रेड इन गुड्स और प्रोविजन ऑफ सर्विसेज। अब इसके अंदर क्या चीज़ें आती हैं vertical agreement में, क्या क्या हो सकता है, या तो हम टाइन अरेंजमेंट्स कर सकते हैं, या एक्सक्लूसिव सप्लाई एग्रीमेंट कर सकते हैं, एक्सक्लूसिव डिस्ट्रीब्यूशन एग्रीमेंट कर सकते हैं, रिफ्यूजल टू डील या फिर रीसेल प्राइस मेंटेनेंस। अब ये पांचों को मैं किसी नेक्स्ट वीडियो में समझाऊंगा। अभी आप सिर्फ इतना याद रखिए कि vertical agreement में हमेशा जो अग्रीमेंट होगा वो सप्लाई जो चेन है उसके डिफरेंट स्टेजेस वाले लोगों के बीच में होगा, सेम स्टेज एंड लेवल पे कभी नहीं होंगे, वो डिफरेंट स्टेजेस और लेवल ऑफ प्रोडक्शन चेन उन लोगों के बीच में होगा। और ये इनके एग्रीमेंट्स पांच टाइप के हो सकते हैं, जो कि ये पांचों टाइप मेंशन है। उस पे उसे हम बोलेंगे shall be an agreement in contravention of subsection one if such agreement. अब देखो सबसेक्शन वन का वो कॉन्ट्रावेंशन तभी करेगा जब वो एग्रीमेंट कॉजेज और is likely to cause an AAEC in India. अगर ये वाला एग्रीमेंट भी AAEC create कर रहा है तो ये भी वॉइड माना जाएगा और ये भी सबसेक्शन 1 के अंडर में आ जाएगा। लेकिन सिर्फ डिफरेंस इतना है, यहाँ पे जो सारा काम है या फिर जो प्रूफ करना पड़ेगा वो किसको करना पड़ेगा, डीजी को, डायरेक्टर जनरल को, और किसके सामने, सीसीआई के सामने, ठीक है। वहाँ पे तो प्रेज्यूम कर लिया जाएगा और वहाँ पे अक्यूज को बोलना पड़ेगा कि नहीं देखो मेरा एग्रीमेंट ऐसा नहीं करता। यहाँ पे अक्यूज कुछ नहीं करेगा, यहाँ पे डीजी काम करेगा और वो बताएगा सीसीआई को देखो भाई ऐसा ऐसा करता है, तब सीसीआई आगे डिसीजन लेगा। तो ये थोड़ा लीनियंट टाइप के हैं और horizontal agreement बहुत ही, अ, खतरनाक टाइप का हम बोल सकते हैं। अब सब सेक्शन 5 बात करता है एक्सेप्शन की। हमने भी बहुत पढ़ लिया, तो Exemptions कहाँ पे मिलेगी, एक्सेप्शंस क्या क्या हैं, ठीक है। अब देखो कुछ ऐसे एक्ट होते हैं ना जहाँ पे, अ, हमेशा हमें एक्सक्लूसिव राइट मिल जाता है। ऑल्दो ये पूरा Competition Act एक्सक्लूसिव राइट को, अ, ही हटाने के लिए है, लेकिन जैसे हमें पता है कॉपीराइट में, पेटेंट्स में, ट्रेडमार्क्स एंड मर्चेंडाइज में, ज्योग्राफिकल इंडिकेशंस में, डिज़ाइन में, सेमीकंडक्टर्स में, यहाँ पे हमें क्या मिलता है, एक्सक्लूसिव राइट मिल जाता है कि हाँ भाई इसका हमारे पास कॉपीराइट है, ये हमारी टेक्नोलॉजी है, ये पेटेंटेड टेक्नोलॉजी है, इसका यूज़ सिर्फ और सिर्फ मैं करूँगा, अब मैं कितने में बेचूँ, कैसे बेचूँ, किसको बेचूँ, मेरी मर्जी। तो ये कुछ एक्ट्स हैं जो कि बताते हैं कि हाँ ये हम अगर बोलें तो ये पूरा का पूरा Competition Act के ही एक्सेप्शन है। और मैंने बोला था ना section 3 ही पूरे Competition Act को, अ, एक तरीके से रिफ्लेक्ट करता है, तो ये सारा का सारा section 3 का भी एक्सेप्शन है और पूरे Competition Act का भी एक्सेप्शन है। नाउ अब यहाँ पे कुछ एक बात है, जैसे while reasonable use of IPR मतलब intellectual property rights stand exempted from the rigours of section 3 related to anti competitive agreements, no such derogation is available in case of abuse of IPR. ठीक है, अगर आईपीआर्स का भी अब्यूज होने लग जाएगा तो उसको एक्सेप्शन नहीं मिली है। ठीक है, कॉपीराइट है आपके पास, पेटेंट है, आप यूज़ कीजिए जितने टाइम के लिए है जो भी है, लेकिन अगर आपने कहीं से भी पता चला कि आपने उसका मिसयूज़ किया है, आप ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसको अब आप देना ही नहीं चाह रहे पब्लिक में, जबकि पब्लिक की वो मस्ट है, वो एक नीड है, तो वहाँ पे भी देखा जाएगा कि नहीं अब आप ये अब्यूज़ की तरफ आप चले गए हैं, तो उसको भी रिफ्यूज़ कर दिया जाएगा और Competition Act के दायरे में आपको लाया जाएगा। Second point is the right of any person to export goods from India. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बहुत छोटा और सब इसे भूल जाते हैं, नेग्लेक्ट करते हैं। देखो ये क्या कहता है, अगर कोई भी ऐसा एग्रीमेंट बनता है जिसे हम anti competitive agreement कह सकते हैं इंडिया में, लेकिन वो जो एग्रीमेंट, वो जो कोल्यूजन बना है, वो जो Cartel बना है, उसका मेन पर्पस है कि हम एक्सपोर्ट करें इंडिया से सामान। मतलब मान लीजिए वोडाफोन, आइडिया, जियो सब मिल गए, इन्होंने कहा कि अब हम मिलके इतने प्राइस पे, बहुत ही हाई प्राइस पे अब हम अपना जो भी ये सर्विसेज है ये हम बेचेंगे, लेकिन कहाँ बेचेंगे, अदर देन इंडिया, कहीं और बेच रहे हैं, नेपाल बेच रहे हैं, यूएस बेच रहे हैं, यूके बेच रहे हैं, कहीं भी बेच रहे हैं, लंदन बेच रहे हैं। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, अगर उन्होंने एक्सपोर्ट फ्रॉम इंडिया बाहर के लिए है और वो Cartel इंडिया में बना है, हम उसे कहेंगे कोई दिक्कत नहीं, आप बेचो, आप Competition Act के दायरे में नहीं आते हो, आपको जो करना है करो, ठीक है। इसे हम सिंपली बोलते हैं export cartel, और export cartel हमेशा हमारे Competition Act के दायरे में नहीं आता है और ये अलाउड है, आपको जो करना है करो, वहाँ के जो भी लॉ होंगे वो, वो देखेंगे, लेकिन हमारे Competition Act, क्योंकि आप इंडिया में इफेक्ट नहीं कर रहे हैं ना, तो हमारे Competition Act में आप आते ही नहीं हैं, आपको जो करना है आप करो। आपको तीन प्लेयर मिलने, चार प्लेयर मिलने, सारे मिलके आप जो मर्जी करना है बाहर, लेकिन एक्सपोर्ट फ्रॉम इंडिया होना चाहिए। अगर इंडिया में उसका फ़र्क हुआ किसी भी तरीके से तो आप हमारे एक्ट में कवर हो जाएंगे simply. So this is the end of this video. I hope आपको पसंद आया होगा। अ, पसंद आया तो like, share, subscribe and share. Thank you so much, bye bye.